जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं स्वास्थ्य विभाग की एक और भर्ती 2020 के बारे में जो कि रिसेंटली निकाली गई है और ये भर्ती आपकी Surat Municipal Corporation के अंदर जारी की गई है। और जैसा कि आप सब जानते हो कि जो रिसेंट में जितनी भी भर्ती स्वास्थ्य विभाग के अंदर किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर निकाली है, ये आपकी कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस के चलते जारी की जा रही है, जिसमें कि आपको जो पेशेंट है उनका देखभाल करना होता है और जो आपकी बड़ी पोस्ट है उनमें आपको उनका इलाज करना होता है। बेसिकली अभी आप लोग ये जॉब ना समझ करके इसको एक देश सेवा समझिए, क्योंकि अभी रिसेंट में कोई भी लोग इसको सैलरी के रूप में नियुक्त या फिर ज्वाइन नहीं कर रहा है, इसलिए ज्वाइन कर रहा है ताकि वो लोग सेवा दे सके जैसा कि बाकी लोग देते आ रहे हैं। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। पर यहाँ पर दोस्तों जो आपका इस वीडियो का जीके का क्वेश्चन है पहले वो जान लेते हैं, इसके बाद इस भर्ती के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर आपका सवाल है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने राज्य भाषाएं वर्णित है? तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए 25, ऑप्शन बी 14 है, option B sorry option C 22 और ऑप्शन डी 24। तो जो भी आपको लगता है राइट आंसर है वो आपको कमेंट के माध्यम से बता देना है और साथ ही आपको वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर पहले आप थोड़ा शॉर्ट में देख लीजिए, फिर मैं आपको प्रत्येक जानकारी इसके Official Notification से कंफर्म कराऊंगा। तो नेम ऑफ the organisation आपका, जैसा कि मैंने आपको बताया, Surat Municipal Corporation है। जॉब टाइप आपकी स्टेट गवर्नमेंट है जो कि गुजरात स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स के अंतर्गत आती है। जॉब नेम यानी कि किन पदों पर भर्ती निकाली है, तो ये भर्ती आपकी medical officer, nurse, ward boy and आया के पद पर निकाली है। टोटल वैकेंसी सभी पदों को मिलाकर के दो सौ बासठ है और जॉब लोकेशन आपकी गुजरात रहने वाली है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप अदर स्टेट से आवेदन करते हो तो आपकी नियुक्ति यहीं पर होगी, बट उसके लिए आपको अगर गुजराती की नॉलेज है तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, अन्यथा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। नोटिफिकेशन डेट आपकी 19 अप्रैल 2020 है और आवेदन करने की अंतिम तिथि आपकी 23 अप्रैल 2020 है। जैसे कि मैंने आपको बताया वीडियो के शुरुआत में कि एक Urgent भर्ती है, इसी वजह से यहाँ पर आपको इतना कम समय दिया जा रहा है। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी Surat municipal dot G O V dot in है। अब चलिए यहाँ पर दोस्तों जो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो भी जान लेते हैं। मैं यहाँ पर आपको इसका Official Notification दिखा देता हूँ। अभी जो आप यहाँ पर वीडियो में देख पा रहे हो यह आपका Official Notification है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। इसमें आपको पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल और किस पोस्ट पर आवेदन करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन आपसे मांगी जा रही है वो देखने को मिल पा रहा है। साथ ही उस पोस्ट पर आपको क्या सैलरी दी जाएगी ये जानकारी भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। नीचे यहाँ पर आपको आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स आपके सामने दी जा रही है जो कि गुजराती लैंग्वेज के अंदर है और यहाँ पर आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा। और ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए फॉर्म फिलअप की वीडियो बनाऊं और आपको बताऊं कि कैसे आपको ये फॉर्म स्टेप बाय स्टेप भरना है, तो आपको मुझे कमेंट करके बताना होगा कि मुझे फॉर्म फिलअप की वीडियो बनानी है या फिर नहीं बनानी है। अगर आप इस बारे में कमेंट करोगे तो मैं आपके लिए आज शाम तक ही फॉर्म फिलअप की वीडियो बना दूंगा। अब यहाँ पर अगर आप ये जानकारी गुजराती लैंग्वेज के अंदर अच्छे से नहीं समझ पाए, मैं आपको थोड़ा इंग्लिश के अंदर यहाँ से दिखा देता हूँ।
आप यहाँ पर पोस्ट वाइज जो क्वालिफिकेशन है वो देख लीजिए। मेडिकल ऑफिसर पर आवेदन करने के लिए आपसे एमबीबीएस की डिग्री मांगी है। नर्स की पोस्ट पर आवेदन करने के लिए आपसे जीएनएम का कोर्स मांगा है। वार्ड बॉय एंड आया की पोस्ट पर आवेदन करने के लिए आपसे दसवीं पास की योग्यता मांगी है। और एज लिमिट यहाँ पर सभी पोस्ट पर, सॉरी जो आपकी मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है इसके अलावा अठारह से पैंतीस साल रखी गई है। सिलेक्शन आपका यहाँ पर इंटरव्यू के द्वारा किया जाएगा। और मोड ऑफ एप्लीकेशन भी जैसा कि मैंने आपको बताया, वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, ये आपका ऑफलाइन रहने वाला है। और जो आपका एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आपको ये फॉर्म सेंड करना है। तो दोस्तों ये थी आपकी इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ Gyandev host यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।